हेलो दोस्तों, स्वागत है polytechnic studies पे। मैं हूँ आर के सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे Applied Chemistry का third unit engineering materials. And engineering material से ऑलरेडी कुछ लेक्चर हो चुके हैं, तो जितने भी टॉपिक हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं उसके नेक्स्ट टॉपिक से आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखा होगा then definitely देख लीजिएगा। प्रीवियस लेक्चर देखने के लिए आपको जाना है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे, जहाँ पे आपको Applied Chemistry का प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक कीजिए, डायरेक्ट चले जाइए प्लेलिस्ट पे। प्लेलिस्ट पे जाने के बाद आपको सारे वीडियोस अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं extractionn of iron, मतलब लोहा का निष्कासन कैसे किया जाता है, ये सारा प्रोसेस आज हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप मुझे बताइएगा कि ये जो लोहा का सिंबल होता है, ठीक है, वो क्या होता है? एफ ई। ठीक है, लोहा का जो सिंबल है वो है F E, F capital E small. Okay, and इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? एटॉमिक नंबर जल्दी से याद कीजिए। उसके बाद हम लोग इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी करने वाले हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, याद आया एटॉमिक नंबर क्या है आयरन का? 26। ओके, तो 26 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लोगों ने सीख चुके हैं ऑलरेडी पहले चैप्टर में। ओके, तो कैसे किया जाता है? सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ पे आता है? वन एस पे मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रह सकता है। उसके बाद टू एस पे मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, टू एस भर जाने के बाद टू पी में घुसता है। टू पी में कितना इलेक्ट्रॉन रह सकता है दोस्तों? सिर्फ और सिर्फ छः इलेक्ट्रॉन रह सकता है मैक्सिमम। ठीक है, टू पी भर जाने के बाद जाता है थ्री एस में, थ्री एस टू, ठीक है, थ्री एस के बाद थ्री पी में मैक्सिमम सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो देख लेते हैं, काउंट कर लेते हैं कितने इलेक्ट्रॉन हम लोगों ने यूज़ कर लिए हैं। दो, चार, दस, बारह, अठारह हो गया। ठीक है, अभी भी हमारे पास आठ इलेक्ट्रॉन रह गया है। तो थ्री पी के बाद कहाँ पे जाता है? फोर एस में। फोर एस में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आएगा। ठीक है, तो अभी हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन रह गया दोस्तों? बीस इलेक्ट्रॉन हम लोगों ने यूज़ किए हैं, तो हमारे पास अभी भी छः इलेक्ट्रॉन रह गया है। तो छः इलेक्ट्रॉन कहाँ पे घुसेगा? फोर एस के बाद थ्री डी में आता है, तो यहाँ पे सिक्स इलेक्ट्रॉन आएगा। ठीक है, डी ऑर्बिटल जो होता है दोस्तों वहाँ पे मैक्सिमम दस इलेक्ट्रॉन रह सकता है, तो हमारे पास छः इलेक्ट्रॉन था, तो छः इलेक्ट्रॉन हम हम लोगों ने यहाँ पे लगा दिए हैं। ठीक है, तो ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। एंड दोस्तों एक बात याद रखिएगा, हमारे पृथ्वी के सतह में जितने भी मेटल्स पाया जाता है, मैक्सिमम जितने भी मेटल्स पाया जाता है उनमें से एक है आयरन। ठीक है, आयरन भी बहुत ज़्यादा अमाउंट पे हमारे पृथ्वी के सतह में पाया जाता है। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं iron is the is one of the one of the most abundant, ठीक है, most abundant metal in, अच्छा यहाँ पे लिखेंगे फाउंड इन अर्थ क्रस्ट, ठीक है, पृथ्वी के सतह में पाया जाने वाली जितने भी मेटल है उनमें से एक है आयरन। ओके, ठीक है, आयरन से ज़्यादा पाया जाता है एल्यूमिनियम। ओके, ये बात आप याद रखिएगा। चलो, ये कुछ आयरन के बारे में कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन था। अभी हम लोग चले जाएंगे डायरेक्ट एक्सट्रैक्शन प्रोसेस में, ठीक है। हम लोग जानते हैं एक्सट्रैक्शन प्रोसेस कैसा कैसा स्टेप रहता है, कितने स्टेप रहता है, क्या क्या करना पड़ता है, हम लोग ये जानते हैं। तो हम लोग अभी चलते हैं एक्सट्रैक्शन प्रोसेस में आयरन का कैसे करेंगे एक्सट्रैक्शन। सबसे पहले तो हमें ओर्स देखना होगा, ठीक है। सबसे पहले ओर देखना होगा कि कौन से ओर से हम लोग आयरन को क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, निष्कासित करेंगे, ठीक है। तो वो वाला ओर हमें देखना होगा। चलो, ओर किसे कहते हैं, मिनरल किसे कहते हैं, ये मैं फिर से नहीं बताऊंगा क्योंकि ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। देखो अभी हम लोग अभी देखेंगे यहाँ पे chief ores of F E, ठीक है, chief sorry chief ores of iron, मतलब जितने भी ओर्स है उनमें से आ, कौन से ओर से ज़्यादा आसानी से हम लोग आयरन को निष्कासित कर सकते हैं, ठीक है। तो उनमें से आएगा आपका रेड हेमाटाइट, ठीक है। पहला तो आता है आपका रेड हेमाटाइट, रेड हेमाटाइट, ठीक है, रेड हेमाटाइट। स्पेलिंग दिख रहा है आपको H E A M A T I T E, okay. इसका जो फॉर्मूला है F E two O three, ठीक है। दूसरे नंबर पे आता है आपका ब्राउन हेमाटाइट, ठीक है, ब्राउन, अच्छा स्पेलिंग थोड़ा सा गलत है, एच ए ई होगा, H A E M A T I T E, ठीक है, ब्राउन हेमाटाइट या फिर इसको लिमोनाइट भी कहते हैं, और लिमोनाइट, ठीक है, ओके। ये दूसरे नंबर पे आ गया। इसका अगर हम लोग देखेंगे फॉर्मूला तो ये होगा F F E two O three two S two O, ठीक है। ये हो गया ब्राउन हेमाटाइट का फॉर्मूला। तीसरे नंबर पे कौन सा और आता है आयरन का, बोलो। तीसरे नंबर पे आता है मैग्नेटाइट, ठीक है, मैग्नेटाइट, ओके। मैग्नेटाइट का फॉर्मूला है F E three O four, F E three O four. ये कुछ ओर्स हैं, ठीक है। चौथा देख लेते हैं, वो आता है सीडेराइट, सीडेराइट, ठीक है। सीडेराइट का फॉर्मूला अगर देखेंगे F E C O three, ठीक है, एंड पांचवें नंबर पे आता है आयरन पायराइटिस, ठीक है, iron pyrites F E S two. तो ये कुछ और हो गया जिससे कि हम लोग आयरन को निष्कासित कर सकते हैं। तो इसका जो नंबरिंग है दोस्तों, नंबरिंग देखो, ये एक नंबर पे, दो नंबर पे, तीन नंबर पे, चार नंबर पे, पाँच नंबर पे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, हम लोग ज़्यादातर और, और कौन सा लेते हैं, रेड हेमाटाइट, ठीक है। आयरन को अगर निष्कासित करना होता है तो फिर हम लोग रेड हेमाटाइट या फिर ब्राउन हेमाटाइट या फिर मैग्नेटाइट को प्रेफर करते हैं ज़्यादा। ओके, जितना नीचे जाएंगे जैसे कि आयरन पायराइटिस से ज़्यादा आसानी से आयरन को निष्कासित नहीं किया जा सकता। इसके भी कुछ डीमेरिट्स है, डिसएडवांटेजेस है, ठीक है। आयरन पायराइटिस को हम लोग और में शामिल नहीं करते हैं, फिर भी मैंने यहाँ पे लिख दिया और के हिसाब से, लेकिन और हम लोग आयरन पायराइटिस को नहीं मानते हैं। ओके, ठीक है ना, क्योंकि आयरन पायराइटिस से लोहा को निष्कासित करना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिर्फ चार भी लिख सकते हैं, ये चार भी लिख सकते हैं, कोई बात नहीं, ये चार भी, ये चार ही लिख लीजिए, क्योंकि हम लोग आयरन पायराइटिस को और नहीं मानते हैं, ठीक है। ओके, चलो अब और तो हमें पता चल गया है कि यहाँ से हम लोग आयरन को निष्कासित करेंगे रेड हेमाटाइट से, ब्राउन हेमाटाइट से, या फिर मैग्नेटाइट से, या फिर सिडेराइट से। तो कैसे करेंगे इसका अभी हम लोग प्रोसेस देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या किया जाता है दोस्तों, ओर्स को कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। देन उसका ग्राइंडिंग किया जाता है, उसको तोड़ा जाता है। और जनरली स्टोन के आकार में मिलता है, वेरियस साइज में मिलता है, ठीक है। तो उसको क्या किया जाता है, ग्राइंडिंग किया जाता है। सबसे पहले ओर को कलेक्ट करने के बाद उसको ग्राइंडिंग किया जाता है, ठीक है। पहला स्टेप कलेक्टिंग द ओर्स, ठीक है। जो भी ओर से हम लोग निकालेंगे आयरन को तो उसको कलेक्ट करेंगे, देन उसके बाद ग्राइंडिंग करेंगे, ठीक है। ग्राइंडिंग मतलब बड़े-बड़े पत्थर को छोटे-छोटे पत्थर में टुकड़े-टुकड़े करना, ठीक है, वो हो गया ग्राइंडिंग। ओके, एंड ग्राइंडिंग के साथ क्रशिंग भी हम लोग करेंगे, उसको बिल्कुल एकदम छोटे-छोटे पत्थर में हम लोग उसको क्रश कर देंगे, ठीक है। क्रश करने के बाद क्या किया जाता है, कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन, ठीक है। कंसंट्रेशन किसे कहते हैं ये मैंने बताया था। कंसंट्रेशन के कुछ तरीके होते हैं, कैसे, पहले तो हम लोग ये जो ग्राइंडिंग या फिर ये जो क्रश्ड ओर रहेगा उसको हम लोग ग्रेविटी कंसंट्रेशन करेंगे, ठीक है। ग्रेविटी कंसंट्रेशन में क्या किया जाता है, एक ऐसे आ, पानी का ड्रेन रहता है जहाँ पे पानी फ्लो होगा, यहाँ पे हम लोग ऐसे क्रस्ट टुकड़ा टुकड़ा जो और रहेगा उसको हम लोग यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। जो हैवी ओर रहेगा, जो भारी टुकड़ा रहेगा वो क्या होगा, नीचे की तरफ गिर जाएगा, ठीक है, नीचे की तरफ गिर जाएगा। एंड जो पाउडर के फॉर्म में रहेगा, ओके, जो कि इम्प्योरिटीज़ होगा वो इसके साथ पानी के साथ बह जाएगा इधर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पानी एक कंस्टेंट वेलोसिटी के साथ यहाँ पे आगे बढ़ रहा है। तो जितने भी हैवी ओर रहेगा वो नीचे की तरफ यहाँ पे जमा हो जाएगा। एंड इसी को हमें लेना है, इसको हम लोग फिर से कलेक्ट करेंगे, ठीक है। कलेक्ट करने के बाद अब क्या करेंगे, इसको हम लोग, इसको हम लोग मैग्नेटिक सेपरेशन करेंगे, ठीक है। मैग्नेटिक सेपरेशन, मैग्नेटिक सेपरेशन कैसे किया जाता है, एक कन्वेयर बेल्ट होता है, ऐसे कुछ सिस्टम ऐसे होता है दोस्तों, एक सिस्टम ऐसे मैंने दिखाया था आपको मैग्नेटिक सेपरेशन क्या होता है। ऐसे ऐसे एक कन्वेयर बेल्ट रहता है जो कि इस तरफ घूमते रहता है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग इसको डालेंगे, यहाँ से जितने भी कलेक्ट किए हैं यहाँ पे इसको डालेंगे, ओके। एंड, एंड क्या है दोस्तों, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मैग्नेट रखा जाता है, यहाँ पे आपका मैग्नेट रखा जाता है, इस पहिए के साथ मैग्नेट दिया जाता है। एंड हम लोग जानते हैं क्योंकि हम लोग ये किसका ओर लिए हैं, आयरन का, ओके, मैग्नेट आयरन को खींचता है। तो यहाँ पे क्या होगा, जितने भी यहाँ पे हम लोग ओर डालेंगे, ठीक है, तो ये मैग्नेट जो है लोहे के जितने भी टुकड़े हैं, ठीक है, आयरन ओर के जितने भी टुकड़े हैं उसको यहाँ पे वो ऐसे पकड़ के रखेगा, ठीक है, पकड़ के रखेगा एंड यहाँ पे आके वो गिर जाएगा, ओके। यहाँ पे हम लोग एक कलेक्ट करने के लिए यहाँ पे एक ऐसे रखेंगे, एक डिब्बा रखेंगे, ठीक है, इसमें कलेक्ट होगा। एंड बाकी जितने भी है आयरन जिसमें नहीं रहेगा वो इधर गिर जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, सेपरेट कर देंगे। इधर जितने भी आएगा, यहाँ पे जितने भी आएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, आयरन प्रेजेंट होगा। एंड इधर जितना भी गिरेगा इसमें आयरन नहीं प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, कंसंट्रेशन पे पहले हम लोगों ने ग्रेविटी कंसंट्रेशन किया है, देन उसके बाद मैग्नेटिक सेपरेशन किया है, ठीक है। अभी यहाँ से हमें जो मिलेगा उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या रहेगा, आयरन के ओर रहेगा, ठीक है। मतलब जितने भी टुकड़े हमारे पास रहेगा वो क्या रहेगा, उसमें आयरन रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया कंसंट्रेशन, ओके। कंसंट्रेशन के बाद हम लोग क्या करते हैं, कंसंट्रेशन के बाद क्या करते हैं उसको भी मैं बताता हूँ, जल्दबाजी नहीं करेंगे, ठीक है, धीरे धीरे समझेंगे। चलो, कंसंट्रेशन के बाद किया जाता है यहाँ पे आपका कैल्सिनेशन, ठीक है। कैल्सिनेशन मैंने बताया था, कंसंट्रेशन के बाद रोस्टिंग या फिर कैल्सिनेशन किया जाता है। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे कैल्सिनेशन, ठीक है। अभी कैल्सिनेशन क्या होता है ये मैं फिर से नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने इसको बता दिए हैं, ठीक है, प्रीवियस लेक्चर्स आपको इसीलिए मैंने देखने को बोला कि सारे जितने भी टर्म्स हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे, क्या कौन सा क्या टर्म है, कैसे करते हैं, ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो कैल्सिनेशन करेंगे हम लोग अभी। कैल्सिनेशन करने के बाद अभी क्या करना होगा, अभी यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे कोक, ठीक है, कोक एंड उसके बाद लाइम, लाइमस्टोन, ठीक है, कोक एंड लाइमस्टोन। तो यहाँ पे लिखेंगे after calcination, after calcination we add coke. Coke क्यों यूज करते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है, reducing agent, as a reducing agent. Reducing agent किसे कहा जाता है, रिडक्शन प्रोसेस मैंने डिस्कस किया था प्रीवियस लेक्चर में, रिडक्शन। तो यहाँ पे हम लोग आयरन ओर के साथ कोक ऐड करते हैं रिडक्शन के लिए, ठीक है, एंड लाइमस्टोन। लाइमस्टोन को कैसे यूज़ करेंगे, एज ए फ्लक्स यूज़ करेंगे। फ्लक्स किसे कहते हैं ये भी मैंने डिस्कस किया था, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, कैल्सिनेशन के बाद ओर के साथ कोक ऐड करेंगे एंड लाइमस्टोन ऐड करेंगे, एंड इसका, एंड इसका जो रेशियो रहेगा ore is to coke is to limestone. Add करने का जो, जो अनुपात रहेगा, जो रेशियो रहेगा वो क्या है, eight is to four is to one, ठीक है, eight is to four is to one, मतलब आठ भाग हमें क्या लेना है, ओर लेना है, कैल्सिनेटेड ओर लेना है, ठीक है। एंड फोर भाग हमें क्या लेना है, चार भाग हमें क्या लेना है, कोक लेना है, एंड एक भाग हमें लेना है लाइमस्टोन, एंड इसको ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद क्या, इसको हम लोग फर्नेस में घुसाएंगे, ठीक है, फर्नेस जहाँ पे हम लोग इसको पिघलाएंगे, बहुत ही ज़्यादा हीट देके इसको पिघलाएंगे, ठीक है। चलो अब इन तीनों को तो हम लोगों ने मिक्स कर दिए है ना, इन तीनों को हम लोगों ने मिक्स कर दिए हैं यहाँ पे। अब मिक्स करने के बाद जो मिक्सर हमें मिलेगा उसको हम लोग कहाँ पे डालेंगे, फर्नेस पे, ठीक है। फर्नेस एक आपका कंटेनर होता है जहाँ पे इसको हम लोग डालते हैं एंड हीट देके उसको पिघलाते हैं। चलो अभी मैं क्या करता हूँ, फर्नेस का जो डायग्राम है इसको यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ ताकि चीज़ों को समझाने में एंड समझने में आसानी हो, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आ गया है कि किसका मिक्सर करना है, और कोक एंड लाइमस्टोन का eight is to four is to one ratio में, ठीक है। चलो अभी देखो फर्नेस का जो डायग्राम है मैं किताब से कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह का होता है, ये कुछ इस तरह का होगा, ऐसे इसको ड्रॉ करेंगे। ये हो गया बेसमेंट, ठीक है, यहाँ पे बेसमेंट जिस चीज़ के ऊपर यहाँ पे इसको रखेंगे। ओके, एंड सॉरी, ऐसे ये होता है कुछ इस तरह सा, ठीक है। ये क्या हो गया, ये क्या ड्रॉ किया मैंने, ये इसका वॉल ड्रॉ किया, थिक वॉल, बहुत ही मोटा इसका दीवार रहेगा क्योंकि इसको हम लोग बहुत ज़्यादा हीट देने वाले हैं, तो पतले से अगर करते हैं तो फिर ये पिघल जाएगा, तो इसलिए ये बहुत ही थिक रहेगा, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे एक ऐसे रहता है कुछ सिस्टम जहाँ से हम लोग क्या डालते हैं दोस्तों, और और को डालते हैं, प्लस कोक को डालेंगे यहाँ से, प्लस हम लोग लाइमस्टोन को डालेंगे। मतलब जो मिक्सचर हम लोगों ने बनाए हैं ना eight is to, eight is to four is to one से, उसको हम लोग यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। यहाँ से डालेंगे, यहाँ से ही वो गिरेगा नीचे की तरफ, ठीक है। चलो, एंड उसके बाद यहाँ से एक पाइप ऐसे बाहर की तरफ रहता है जहाँ से क्या निकलेगा दोस्तों, जो गैसेस प्रोड्यूस होगा वो यहाँ से निकलेगा, ठीक है। वो इसको हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ से क्या निकलेगा, फर्नेस गैस, ठीक है। एंड, एंड नीचे यहाँ पे, यहाँ पे दो तरफ से दो पाइप रखा होता है, ठीक है, जहाँ से हम लोग हॉट एयर को ब्लो कराते हैं, ठीक है। हॉट एयर को हम लोग भीतर की तरफ ब्लो कराते हैं, ठीक है। इधर से भी हॉट एयर, इधर से भी हॉट एयर, ओके, ठीक है ना। देन उसके बाद यहाँ से, यहाँ से एक आउटपुट रखा जाता है ऐसे, एंड इधर से एक आउटपुट रखा जाता है थोड़ी ऊंचाई में, ठीक है। ये नीचे रहता है, ये थोड़ा ऊपर रहता है, ओके। कुछ इस तरह का सिस्टम होता है। अभी देखो, अभी अगर हम लोग इसको आ, क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो फिर क्या होगा, तो फिर क्या होगा, इसका जो टेम्परेचर है दोस्तों, ये क्योंकि ये बहुत ही बड़ा एक कंटेनर होता है, ठीक है, ये जो फर्नेस होता है ये बहुत ही बड़ा कंटेनर होता है, तो इसके वेरियस वेरियस जगह पे, अलग-अलग जगह पे इसका टेम्परेचर भी अलग-अलग रहता है, ठीक है। जैसे कि अगर बात करें इस वाले पोर्शन को, इस वाले पोर्शन को एकदम नीचे वाले पोर्शन को हम लोग कहते हैं हार्ट, ठीक है, नीचे हम लोग कहते हैं इसको हार्थ, एंड इस वाले पोर्शन को हम लोग कहते हैं बॉस, ओके, ठीक है ना। तो देखो हार्ट में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर रहता है, लगभग यहाँ पे 1500 डिग्री सेल्सियस, 1500 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर रहता है। बॉस के थोड़ा नीचे आ, मतलब यहाँ पे रहता है 1000 से 1200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, एंड उसके आगे बॉस से थोड़ा ऊपर रहता है 800 से 1000 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। एंड उससे भी आगे रहता है, उससे भी ऊपर रहता है 700 डिग्री सेल्सियस, एंड ऊपर रहता है 600 डिग्री सेल्सियस, एंड सबसे ऊपर रहता है 400 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर का जो वेरिएशन है वो कुछ इस तरह का है, ठीक है। टेम्परेचर का वेरिएशन जो है कुछ इस तरह का है। अभी हम लोग यहाँ से, यहाँ से मिक्सचर को डालेंगे। मिक्सचर में क्या रहेगा, मैंने बताया था और कोक एंड लाइमस्टोन, इसका रेशियो क्या रहेगा, eight is to four is to one. अब इसको हम लोग यहाँ पे डालेंगे तो देखो यहाँ पे, क्योंकि इस, अ, फर्नेस में अलग-अलग जगह पे टेम्परेचर अलग-अलग है, तो अलग-अलग जगह पे जो रिएक्शन होगा वो अलग-अलग होगा, ठीक है। अभी हमें, अ, सिर्फ और सिर्फ जो मेन जो रिएक्शन होता है उसी को हम लोग देखेंगे, ठीक है। बहुत सारे रिएक्शन इसके भीतर होता है, बहुत सारे रिएक्शन, सिर्फ हमें देखना है मेन रिएक्शन क्या-क्या होता है, ओके। हम लोग क्योंकि अगर सभी रिएक्शन को देखने जाएंगे तो फिर याद रखना बहुत ही, अ, डिफ़िकल्ट हो जाएगा हमारे लिए। अगर एग्जाम पे आता भी है तो हम लोग मेन रिएक्शंस को लिखेंगे, मेन रिएक्शंस, ठीक है। चलो तो इतना तो समझ में आ गया, ये होता है फर्नेस। अभी देखो यहाँ पे हम लोग इससे हॉट एयर को ब्लो कराते हैं इधर से, ठीक है। यहाँ से जितने भी रिएक्शन होता है, जितने भी गैस प्रोड्यूस होते हैं यहाँ से निकल जाता है। एंड ये जो नीचे वाला जो आउटपुट है यहाँ से निकलता है आपका पिग आयरन, ओके। यहाँ से हमारा निकलता है पिग आयरन, ठीक है। एंड यहाँ से निकलता है स्लैग, ओके। चलो मैं बताता हूँ, अभी प्रोसेस देखते हैं, ठीक है। तो मुझे भी रिएक्शंस याद नहीं रहता, तो आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आप लोगों को सारे रिएक्शन याद रखना है। चलो अभी हम लोग रिएक्शंस देख लेते हैं, क्या-क्या रिएक्शंस है। रिएक्शंस सबसे पहले तो देखो, सबसे पहले जब ये हमारा मिक्सर एंट्री करेगा, मिक्सर एंट्री करते ही जो सबसे पहला रिएक्शन होता है वो कार्बन एंड ऑक्सीजन के बीच में होता है, ठीक है। वो कार्बन एंड ऑक्सीजन के बीच में होता है एंड कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म होता है वहाँ पे, ठीक है। सबसे पहला reaction at first coke burns, ठीक है। सबसे पहले तो कोक जल जाता है एंड जलने के बाद वो क्या करता है, बर्न्स इन हॉट एयर, ठीक है, and produce CO, carbon monoxide, ठीक है, एंड हीट, ठीक है। तो जो हॉट एयर यहाँ पे हम लोग डालेंगे, इधर से हॉट एयर एंटर कर, एंट्री कराएंगे, ठीक है। ये कोक नीचे आके गिरेगा। कोक सबसे पहले तो क्या करेगा, कोक जल जाएगा। जलने के बाद वहाँ से बहुत ज़्यादा हीट डेवलप होगा। तो इसका जो रिएक्शन है C plus O is equal to क्या होता है, सी ओ प्लस हीट। ये होता है सबसे पहला रिएक्शन, ठीक है, ओके। ये होता है आपका सबसे पहला रिएक्शन।
ओके, समझ में आया। इसको अगर बैलेंस करना चाहते हैं तो फिर बैलेंस कर लीजिए फटाफट से। तो यहाँ पे टू सी ओ होगा एंड हीट निकलेगा यहाँ से। ओके, अभी देखो उसके बाद 600 से 900 के बीच में, ठीक है, मतलब बॉस के ऊपर, ये जो बॉस है बॉस के ऊपर इस जगह में, इस जगह में एक रिएक्शन होता है, वो होता है आपका क्या, आ, वो होता है reaction at temperature 600 to 900 degree Celsius. Okay, F E two O three, ठीक है, एफ ई टू ओ थ्री ये क्या है, ये क्या है दोस्तों बोलो तो, ये है रेड हेमाटाइट का फॉर्मूला, ठीक है। ये जो रेड हेमाटाइट है ये कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ ऐड होता है एंड क्या बनाता है, यहाँ से एफ ई निकालता है एंड सी ओ टू निकालता है, ठीक है। Okay, two F E and three C O, ये होता है 600 से 900 के बीच। तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं ये जो यहाँ से भी आयरन निकल गया। ओके, सिर्फ यही अकेला रिएक्शन नहीं है जहाँ से हम लोग आयरन निकालते हैं, और भी और भी बहुत सारे रिएक्शन होता है इसमें, तो एक एक करके देखते हैं, ठीक है। एट 900 डिग्री सेल्सियस, 900 डिग्री सेल्सियस में क्या होता है दोस्तों, चलो मुझे भी थोड़ा सा देखना होगा 900 डिग्री में सेल्सियस में क्या होता है। At 900 degree Celsius above Bosch, ठीक है, मतलब इस बॉस के ऊपर 900 डिग्री सेल्सियस वहाँ पे रहता है, तो वहाँ पे कौन सा रिएक्शन होता है, सी ए सी ओ थ्री, ठीक है, वहाँ पे रिएक्शन होता है C A C O three and ये वाला रिएक्शन कुछ ऐसा होगा C A O plus C O two, ठीक है। एंड ये जो सी ओ टू फॉर्म हुआ दोस्तों, ये फिर से कार्बन के साथ क्या करेगा, रिएक्शन करेगा एंड कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। ये होता है कहाँ पे, एट 900 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। चलो ये तो दो रिएक्शन हो गया, जहाँ से एक ये वाला रिएक्शन आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको हम लोग as a main reaction consider कर सकते हैं, ये वाला रिएक्शन, ठीक है, क्योंकि यहाँ से आयरन प्रोड्यूस हो रहा है। ओके, चलो अब इसके बाद, अब इसके बाद क्या होता है, एट 1000 से 1200 डिग्री, मतलब 1000 से 1200 डिग्री के बीच, एट 1000 से 1200 डिग्री सेल्सियस के बीच क्या होता है, एट 1000 से 1200 डिग्री सेल्सियस के बीच होता है आपका एफ ई टू थ्री। अच्छा, यहाँ पे होता है एक और मेन रिएक्शन जो कि है एफ ई टू ओ थ्री, मतलब ये जो रेड हेमाटाइट है ये फिर से कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, ठीक है, कार्ब सॉरी कार्बन के साथ आपका क्या करता है, रिएक्शन करता है। इसको डायरेक्ट हम लोग बैलेंस करके चलते हैं, two F E plus C O, ठीक है, ये एक और इम्पोर्टेंट मतलब मेन रिएक्शन हो गया इसका। ठीक है, ये वाला रिएक्शन एक और मेन है, क्योंकि यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, आयरन मिल रहा है, यहाँ से भी आयरन मिल रहा है, इसीलिए ये सारे को, ये सारे जो रिएक्शन है दोस्तों इसको मैं मेन रिएक्शन मान के चल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से हमें आयरन मिल रहा है। ठीक है, चलो अब इसके बाद और भी बहुत सारे रिएक्शन है। देखो अब यहाँ से, यहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि ये जो सी ए ओ फॉर्म हुआ है दोस्तों, सी ए ओ, ये फिर किसके साथ रिएक्शन करता है दोस्तों, ये रिएक्शन करता है इम्प्यूरिटीज़ के साथ। ठीक है, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे C A O reacts with impurities, ठीक है, इम्प्यूरिटीज फॉर्मिंग स्लैग। ठीक है, तो ये जो सी ओ, सी ए ओ प्रोड्यूस हुआ है, ठीक है, ये फिर किसके साथ, किसके साथ रिएक्शन करता है, इम्प्यूरिटीज, जितने भी इम्प्यूरिटीज है, ओके, हमारे ओर में जितने भी इम्प्यूरिटीज है उसके साथ रिएक्शन करेगा। रिएक्शन करने के बाद स्लैग फॉर्म करेगा। तो इसका भी रिएक्शन हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, C A O plus S I O two, ठीक है, एस आई ओ टू ये है इम्प्यूरिटीज, एंड ये मिलके क्या बनाएगा दोस्तों, C A S I O three, ठीक है, S I O three that is known as slag, ये होगा स्लैग। ठीक है, तो ये जितने भी मैंने रिएक्शन लिखे हैं दोस्तों सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला तो क्या हुआ, जब हम लोगों ने मिक्सर को डाला यहाँ पे, और यहाँ पे रेड हिमाटाइट रहेगा, कोक रहेगा एंड लाइमस्टोन रहेगा, इसका रेशियो क्या eight is to four is to one. जब हम लोग डालेंगे तो क्या होगा, वो नीचे की तरफ गिर जाएगा एंड हॉट एयर, ठीक है, ये जो हम लोग गर्म हवा यहाँ से घुसाएंगे तो वो क्या करेगा, सबसे पहले तो ये कोक को बर्न करेगा, कोक को जला देगा। कोक जलने के बाद वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होकर कार्बन मोनोऑक्साइड, अ, प्रोड्यूस करेगा एंड उसके साथ बहुत सारा हीट जनरेट करेगा, एंड इसी हीट की वजह से यहाँ पे बहुत सारा टेम्परेचर डेवलप होगा। देखो यहाँ पे कोक हमारा यहाँ पे जल रहा है तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा टेम्परेचर आ रहा है 1500 डिग्री सेल्सियस, उसके ऊपर थोड़ा सा कम हो रहा है, ऐसे ऐसे करके सबसे ऊपर कम हो जाएगा, चा-, 400 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। ठीक है, देन उसके बाद 600 से 900 डिग्री सेल्सियस के बीच ये वाला रिएक्शन होता है। रेड हेमाटाइट कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके आयरन देता है and carbon, carbon dioxide produce करता है। एंड नॉइस, एंड 900 डिग्री सेल्सियस में क्या होता है, जो लाइम स्टोन हम लोगों ने लिए हैं, लाइम स्टोन वो यहाँ पे लाइम पे कन्वर्ट हो जाता है एंड कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म करता है, एंड फिर से ये कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन के साथ रिएक्ट होकर कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है। ठीक है, एंड हज़ार से बारह सौ डिग्री सेल्सियस के बीच फिर से ये जो हमारा रेड हेमाटाइट है वो कार्बन के साथ रिएक्ट होके आयरन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है। एंड यहाँ से जो कार्बन, सॉरी, यहाँ से जो कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ डेवलप हुआ है वो फिर एस आई ओ टू के साथ रिएक्ट होके स्लैग फॉर्म करता है एंड ये स्लैग को हम लोग निकाल देते हैं। तो अभी देखो यहाँ से, यहाँ से एंड यहाँ से जितने भी आयरन डेवलप हुआ है दोस्तों, आयरन क्योंकि हैवी है तो आयरन यहाँ पे नीचे की तरफ ऐसे जमा होने लगेगा, ठीक है। पिघला हुआ आयरन, ठीक है, पिघला हुआ आयरन यहाँ पे जमा होगा। उसके ऊपर क्या जमा होगा? उसके ऊपर जमा होगा स्लैग। चलो आयरन को थोड़ा सा और ज़्यादा मैं लिख लेता, ऐसे ड्रॉ कर लेता हूँ, ऐसे हो गया ये आयरन हमारा पिघला हुआ iron, okay, molten iron, and उसके ऊपर रहेगा स्लैग, ऐसे ये स्लैग, ठीक है, उसके ऊपर स्लैग ऐसे रहेगा, स्लैग इधर से निकल जाएगा स्लैग, ठीक है, एंड आयरन जो है दोस्तों यहाँ से निकल जाएगा, आयरन यहाँ से ऐसे निकल जाएगा, ठीक है, इधर से स्लैग निकलेगा, इधर से आयरन निकलेगा, ओके, ठीक है ना दोस्तों। चलो ये होता है हमारा आयरन का एक्सट्रैक्शन प्रोसेस जो कि हम लोग ब्लास्ट फर्नेस से निकालते हैं, ठीक है, ब्लास्ट फर्नेस से निकालते हैं, ओके। चलो ये सभी जो मैंने यहाँ पे रिएक्शन लिखा लिखे हैं दोस्तों, ये मेन मेन रिएक्शन है, ओके। आप कुछ भी ना लिखे लेकिन ये सारे रिएक्शन आपको लिखना होगा। अगर आपको पूछा जाए कि फर्नेस में कौन कौन सा रिएक्शन होता है तो आपको ये तीन चार रिएक्शन तो डेफिनेटली लिखना है। अगर इनमें से कोई एक छूट जाता है तो फिर आपका नंबर भी जो है वो छूट जाएगा, ओके। एटलीस्ट आपको ये चार या फिर पांच रिएक्शन लिखना होगा। कितना रिएक्शन है? एक दो तीन चार पाँच छः रिएक्शन है टोटल, ये छः रिएक्शन आपको लिखना है, ठीक है। चलो तो इसके बाद क्या बात करेंगे दोस्तों, देखो यहाँ पे जो आयरन हमें मिल रहा है इसको हम लोग पिग आयरन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो आयरन हमें मिल रहा है इसको हम लोग पिग आयरन कहते हैं। ये निकलने के बाद ये फिर सॉलिड स्टेट में आ जाएगा, ठंडा होने के बाद सॉलिड स्टेट में आ जाएगा। इसको हम लोग एक, एक आपका दूसरा फर्नेस आता है, ठीक है, ये तो हो गया ब्लास्ट फर्नेस, ओके। एक दूसरा फर्नेस आता है कोपोला फर्नेस, ओके। उसमें हम लोग अगर पिग आयरन को फिर से मेल्टिंग करेंगे, फिर से उसको पिघलाएंगे, तो वहाँ से जो आयरन हमें मिलेगा उसको हम लोग कहते हैं कास्ट आयरन। तो cast iron and wrought iron के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं कि कास्ट, कास्ट आयरन को कैसे आ, निकाला जाता है एंड रॉट आयरन कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। फिलहाल अभी हम लोग आयरन का जो एक्सट्रैक्शन प्रोसेस है वो देख लिए हैं, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ से इस पूरा प्रोसेस में ये जो एक्सट्रैक्ट, ये जो निष्कासन प्रोसेस है दोस्तों, ठीक है, ये जो एक्सट्रैक्शन प्रोसेस है, यहाँ से बाई प्रोडक्ट्स क्या क्या निकल रहा है। बाई प्रोडक्ट्स बोले तो पिग आयरन के अलावा क्या क्या प्रोडक्ट्स निकल रहा है। एक तो यहाँ पे आपका निकल रहा है फर्नेस ग्लास, फर्नेस गैस, ठीक है, ये आपका एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है, and slag, blast furnace slag, ये दोनों हमारा निकल रहा है। तो इन दोनों को हम लोग कहाँ पे किस काम के लिए यूज़ करते हैं वो भी देख लेते हैं। देखो दोस्तों, जो ब्लास्ट फर्नेस गैसेस है, ठीक है, उसमें ज़्यादातर क्या रहे, क्या रहेगा दोस्तों, देखो ज़्यादातर आपका कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा रहेगा आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। यहाँ से जो गैस निकलेगा यहाँ पे ज़्यादातर क्या रहेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड रहेगा। लगभग 25 से 28% कार्बन मोनोऑक्साइड गैस रहेगा, ठीक है। एंड जिसको हम लोग फिर से क्या कर सकते हैं, उसको जला सकते हैं, मतलब वो कंबस्टिबल है, उसको हम लोग जला सकते हैं। And use to preheat the air blast and use to boiler for raising steam. मतलब यहाँ से जो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलेगा, ओके, जो गैस निकलेगा उसमें 25 से 28% कार्बन मोनोऑक्साइड रहेगा। एंड इसी गैस को हम लोग फिर से ये वाला जो हॉट एयर हम लोग प्रोड्यूस करेंगे इसको यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे, मतलब एयर को गर्म करने के लिए इसको हम लोग जलाएंगे एंड फिर से एयर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एयर को हम लोग प्रोड्यूस करेंगे, hot air, okay. And blast furnace slag, ये जो स्लैग यहाँ पे निकल रहा है उसको कौन से कौन से काम पे हम लोग लगा सकते हैं, फॉर मैन्युफैक्चरिंग सीमेंट, ठीक है, सीमेंट मैन्युफैक्चर करने के लिए हम लोग स्लैग को यूज़ कर सकते हैं। देन उसके बाद आपका आता है रेल रोड बैलास्ट, मतलब रेल जो ट्रेन की जो पटरी होते हैं वहाँ पे जो बैलास्ट यूज़ कर सकते करते हैं हम लोग, वहाँ पे इस स्लैग को यूज़ कर सकेंगे, ठीक है। एंड मेटलिंग, मेटलिंग रॉड, ठीक है, मेटल रॉड बनाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है कम मात्रा में। एंड सबसे ज़्यादा है इसका, इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं फर्टिलाइज़र के रूप में, ठीक है, फर्टिलाइज़र के रूप में, ओके, ठीक है ना। तो ये हमारा हो गया by product of extraction process of iron, ठीक है। आयरन से बाई प्रोडक्ट क्या क्या निकलता है, furnace gas and blast furnace slag, ठीक है दोस्तों। चलो उसके बाद बात आता है, फिलहाल तो आप ये दोनों का जो यूज़ है लिख, लिख लीजिए फटाफट से, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। By products in the manufacturing of pig iron and their uses. तो सबसे पहला देखिए ब्लास्ट फर्नेस गैसेस, यहाँ पे लिखा है it contains 25 to 28% carbon monoxide gas which is combustible and is used to preheat the air blast and also used in uh, boilers for raising steam, ठीक है। स्टीम बनाने के लिए भी हम लोग क्या करते हैं, फर्नेस गैस को जलाते हैं, ठीक है। देन उसके बाद ब्लास्ट फर्नेस स्लैग, तो यहाँ पे देख सकते हैं for manufacturing cement in rail road ballast, okay. Then उसके बाद for metalling rod, sorry for metalling road, ठीक है, नॉट रॉड, रोड। रोड पे हम लोग अगर मेटलिंग करना चाहते हैं तो ब्लास्ट फर्नेस स्लैग के जो टुकड़े हैं वहाँ पे हम लोग डाल देते हैं, तो रोड जो है वो मजबूत होता है, ठीक है। उसके बाद granulated blast furnace slag is used as a fertilizer and conditioner for exhaust soil, ठीक है। तो ग्रैनुलेटेड बोले तो उसको टुकड़ा टुकड़ा करने के बाद जो हमें मिलता है, ओके, उसको हम लोग एज ए फर्टिलाइज़र भी यूज़ करते हैं एंड एग्जॉस्ट सॉइल, जो सॉइल होते हैं दोस्तों उसको हम लोग कंडीशनर के हिसाब से वहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या है, conditioner for exhaust soil, okay, ठीक है। देन उसके बाद नेक्स्ट एक सवाल देखिए कि आयरन पायराइटिस को, आयरन पायराइटिस को हम लोग आयरन का ओर क्यों नहीं कह सकते हैं, ठीक है। आयरन पायराइटिस को हम लोग आयरन का ओर क्यों नहीं कह सकते हैं, तो इस, इस सवाल का आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है due to high sulphur content, okay, due to high sulphur content in iron pyrites is not used for extraction of iron because higher percentage of sulfur make the metal brittle. So although iron pyrites is an abundant mineral of iron, iron is not extracted from iron pyrites. That is why FeS मतलब FeS2 मतलब क्या, iron pyrites is not regarded as an ore of iron. मतलब समझ में आया क्या कहा गया है? देखो आयरन पायराइटिस में सल्फर का जो परसेंटेज है वो बहुत ज़्यादा है, आयरन पायराइटिस में सल्फर का जो परसेंटेज है वो बहुत ज़्यादा है, ओके। एंड अगर हम लोग यहाँ से मतलब आयरन पायराइटिस से आयरन को निकालते हैं तो उसमें सल्फर का मात्रा बहुत ज़्यादा होगा एंड दैट इज़ वाई जो आयरन हमें मिलेगा वो ब्रिटल होगा। ब्रिटल बोले तो बहुत ही इजीली ब्रेक हो जाएगा, उसे हम लोग ब्रिटल कहते हैं, ठीक है, ओके। तो ब्रिटल हो जा, ब्रिटल बनेगा एंड एंड इसीलिए हम लोग आयरन पायराइटिस से आयरन को नहीं निकाल सक निकालते हैं, ठीक है। एंड दैट इज़ वाई इसी वजह से आयरन पायराइटिस को आयरन का ओर नहीं माना जाता है, ठीक है ना। चलो ये बात आप लिख लीजिए फटाफट से। चलो दोस्तों, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे कास्ट आयरन एंड उसके साथ बात करेंगे हम लोग रॉट आयरन एंड उन सभी का यूज़, ठीक है ना। चलो तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। इस क्लास के लिए इतना ही। Thank you very much.